नमस्कार साथियों, 2023 का वर्ष, आज बजेट सत्र का प्रारम हो रहा है, और प्रारम में ही, अर्थ जगत के, जिनकी आवाज को माननेता होती है, बैसी आवाज चारों तरफ से, सकारात्मक संदेश लेकर के आ रही है, आशा की किरन लेकर आ रही है, उमन्ग का आगाज लेकर के आ रही है, आज एक बहत्वकुं अवसर है, भारत के वर्दमान राश्पती जी की, आज पहली ही संयुक्तर सदन को वो संबोधित करने जा रही है, राश्पती जी का भाशन भारत के समिधान का गवरव है, भारत की संसदिय प्रणाली का गवरव है और विशेश रुप से आज नारी संमान का भी अवसर है, और दूर सुदूर जंगलों में जीवन बसर करने वाले हमारे देश के महान आदिवासी प्रणपरा के समान का भी अवसर है, ना सर्फ संसदों को, लेकिन आज पूरे देश के लिए गवरों का पल है, कि भारत के वरतमान राश्पतिजी का आज पहला उद्वोधन हो रहा है, और हमारे संसदिय कार्य में गच्छे साथ दसक्त से जो परंपराय विक्सित हुई है, उन परंपराओं में देखा गया है, कि अगर कोई भी नया संसद जो पहली बार सदन में बोलने के लिए खड़ा होता है, तो किसी भी दलका क्यों नहों जो पहली बार बोलता है, तो पूरा सदन उनको सम्मानित करता है, उनका आत्मविश्वाद बढ़े उस परकार चे एक सानुकुल बातावन तयार करता है, एक उजवन और उत्तम परंपरा है, आज राष्पती जी का उद्वोधन भी पहला उद्वोधन है, सभी सांसदों की दरब से, उमंग, उत्सा और उर्जा से भरा हुआ, आज का ये पल हो, यह हम सब का दाईत्व है, मुझे विश्वास हम सभी सांसद इस कसोच्टिक पर खरे उत्रेंगी है, हमारी देश की वित्नमंत्री भी महला है, वेकल और एक बज़ेट लेकर के देश के सामने आ रही है, आज के वैश्विक परिस्तिती में भारत के बज़ेट के तरफ न स्रिफ भारत का लेकिन पुरे विश्व का ध्यान है, डवाडोल विश्व की आर्थिक परिस्तिती में भारत का बज़ेट भारत के सामान्य मानवी की आशा आकांशाओं को तो पूरा करने का प्रयास करेगा ही, लेकिन विश्व जो आशा की किरन देख रहा है, उसे वो और अधिक प्रकाश्मान नजर आएं, मुझे पूरा भरोसा है, निर्मला जी इन अपेक्षाओं को पूर्ण करने के लिए भरपूर प्यास करेगी, भारतिये जनता पार्टी के नित्रुत्व में अंडिये सरकार, उसका एकी मकसद रहा है, एकी मोटो रहा है, एकी लक्ष रहा है, और हमारी कार्य संस्क्रिटिक के केंदर बिंदु में भी एकी विचार रहा है, इंडिया फस्ट, सिटिजन फस्ट, सबसे पहले देश, सबसे पहले देशवासी, उसी भावनाओं को आगे बढ़ारते हुए, इस बजेट सत्र में भी तक्रार भी रहेगी, लेकिन तक्रीर भी तो होनी चाहिए है, और मज़े विश्वास है, कि हमारे विपक्ष के सभी साथी, बड़ी तैयारी के साथ, बहुत बारीकी से अध्यान करके, सदन में अपनी बात रखेंगे, सदन देश के निती निधारन में, बहुत ही अच्छी तरह से चर्चा करके, अमर्द लिखा लेगा, जो देश को काम आएगा, ना फिर एक बार, आप सब को स्वागत करता हूं, बहुत बहुत सुप्वामनाई देता हूं, धन्यवाग!